नमस्ते आशा करताओं कि आप सुरक्षित होंगे आपसे बिंती है कि देश के लिए ये वीडियो अंजितक जरूर देखे और समझे हम सब जानते हैं कि चीनी चीजों का इस्तमाल करने से हमारा और हमारे देश का एक बहुत बड़ा नुकसन हो रहा है मगर फिर भी हम उसका इस्तमाल दिन प्रते दिन करते ही जा रहे हैं पर आज हम जानते भी है कि लदाक की सिमा पर भारतिय और चीनी सैनिकों के बिट गल्शन मची हुई है तो आप सिफ एक बार सोचिए कि अगर एक सैनिक शरात्वर सीफ और सीफ हमारे रक्षा करने के लिए इतनी कढ़िन परस्तित्यों में रह सकता है तो क्या हम देशवासी होने के नाते चीनी एप्लिकेशन्स और चीजों के बिना नहीं रह सकते हम पहले भी टिक टॉक और हैलाइक के बिना जी रहे थे तो आज भी हर एक भारते इतना मजबुत है कि वो ये सारे चीनी एप्लिकेशन्स के बिना जी सकता है ऐसा ही बहुत सारे चीनी चीजों की बात करें, तो कल भी हम उसके बिना जी रहते हैं, और आज भी हम उसके बिना जी सकते हैं, अगर ध्रण संकल्प कर ले तो, हमारे इस एक संकल्प का बल आपको कुधारन से समझाता हूँ, अगर हम कोई एक चीनी चीज का इस्तमल ना करें मान लो एक earphone तो सोचिए ऐसे 135 करोर देशवा से चीनी earphone का इस्तमाल नहीं करेंगे तो चाइना का कितना नुकसान होगा और ऐसा ही आगे जाकर चीनी चीजों का इस्तमाल करना बंद कर ले तो चीन का बहुत बड़ा नुकसान होगा तो चलिए सबसे पहले आपके phone में से चीनी applications को निकाल दीजिए और धीरे धीरे सारे चीनी चीजों का इस्तमाल बंद कर दीजे और मैं तो बोल रहा है कि दुकांदारों को भी चीनी सामन हो सके उतना कम बेचना चाहिए कि आप नहीं चाहते कि सिर्फ देशबक्ती के नारे लगाकर फोटो खिंचने की वज़ा है सही में देशबक्ती दिखा है तो आज सही ध्रण संकर लिजे कि चीनी चीजों का इस्तमाल करना कम कर दूँगा और धीरे धीरे बंद कर दूँगा अगर आप चीनी चीजों की जगा दूसरी चीजों का इस्तमाल करेंगे तो जरूर से थोड़ी दिक्कत आएंगी और वैसा भी हो सकता है कि थोड़े पैसे ज्यादा देने पड़े मगर दोस्तो ऐसा करके भारत से बाहर जाता हमारा ही पैसा बंद हो जाएगा और हमारे देश के हर नागरिक को फायदा होगा बाद में थोड़ा लंबा सोचे तो ये ही चीजे हमारे भारत न बननी शुरू हो जाएगी तो देश का विकास भी होगा और हमारे सारे गरिब को रोजगारी भी लेगी तो दोस्तो चीनी सरकार को पैसे देने की जगा हम हमारे गरिब का पेट क्यों ना भरे अगर कल जाकर सरकार प्रतिबन लगा ले चीनी चीजों पे तो हम लोग बहुत खूश हो जाएगे और थोड़ी बहुत तकलिफ भी सहलेंगे तो उसी तरह सोचकर आप खुदी चीनी चीजों का इस्तमाल बंद कर दीजे तो फिर अब वैसा मच सोचें कि सरकार क्यों बंद सहनी होगे वैसे भी हम ने इस कोरोना कार में देख लिए कि हम कम से कम चीजों के साथ भी चीज सकते है तो चलिए दोस्तों इस मौके पर दिखा देते है हमारी 135 करोड देशवासे के द्रड शंकल्प का बल और बना देते हैं एक आत्मा निर्वर भारत और तो और वैसा भी मत सुचना कि मेरे अकेले से क्या होगा क्यूंकि ऐसे एक एक करके ही हम सब को एक होना है आप से बिनती है कि ये वीडियो आगे दूसरे लोगों को भी भीजे और उन्हें समझाईए जय हिन जय भारत